पूर्व कांग्रेस जिलाध्यक्ष pushpraj patel ने दी खुली चेतावनी। hoshangabad जिले की चारों विधानसभा क्षेत्र में चुनाव जीतकर बताए कांग्रेस। 2 दिन पूर्व congress committee के द्वारा नवनिर्वाचित जिलाध्यक्षों की घोषणा की गई, जिसमें hoshangabad जिलाध्यक्ष pushpraj patel को हटाते हुए kapil fouzdar को जिलाध्यक्ष बनाया गया, जिसके बाद भाजपा कार्यकर्ताओं एवं पदाधिकारियों के द्वारा कई प्रकार की टिप्पणियां भी की गईं। वहीं 2 दिन बाद पूर्व जिलाध्यक्ष pushpraj patel के द्वारा अपना गुस्सा सोशल मीडिया पर निकाला गया। pushpraj patel के द्वारा एक पोस्ट सोशल मीडिया फेसबुक पर डाली गई, जिसमें लिखा, काजी शराब पीने दे मस्जिद में बैठकर, काजी शराब पीने दे मस्जिद में बैठकर, या वह जगह बता जहां पर खुदा नहीं। प्रदेश प्रभारी श्री बाबरिया जी, मैं समझौतावादी आदमी नहीं हूं। एक 29 साल से लगातार चुनाव हार रहे रामेश्वर नीखरा जी और 15 वोट से जिला कलेक्टर टिर्की द्वारा जिताई गई और अगले चुनाव में 27,000 से हारी सविता दीवान जी के कहने पर मुझे हटाया गया है। कारण बताएं क्यों, और नहीं तो इन दोनों नेताओं को खुली चुनौती है कि hoshangabad जिले की चारों विधानसभाओं में चुनाव जीत कर बताएं। हालांकि ये पोस्ट 7 घंटे के बाद सोशल मीडिया फेसबुक पर से हटा दी गई। अब यह देखना जरूरी है कि पूर्व जिलाध्यक्ष pushpraj patel का गुस्सा सिर्फ फेसबुक पर ही शांत हो जाएगा या पटेल कांग्रेस के लिए बड़ी मुसीबत बनकर सामने आएंगे, या फिर कांग्रेस के आला पदाधिकारी pushpraj patel की चेतावनी से भय खाकर कोई दमदार पद देकर गुस्सा शांत कर देंगे। आपको यह भी बता दें कि यही pushpraj patel पहले भाजपा से बागी होकर उमा भारती ने जब जनशक्ति पार्टी का गठन किया था तब ये उस पार्टी के जिलाध्यक्ष बन गए थे। वहीं टिकट के भी प्रबल दावेदार थे, परंतु अपने चाचा मेहरबान सिंह को congress से टिकट मिलने के कारण चाचा को जिताने के लिए उन्होंने जनशक्ति को छोड़ congress का दामन थामा था, परंतु वहां भी उन्हें असफलता ही प्राप्त हुई थी। अब देखना यह है कि जिस congress का दामन थाम बरसों चले, वहां से क्या मिलती है, सफलता या असफलता और घोर निराशा।